ओम सिरी गने सायनमा दोस्तो एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक अपरेल सौंबार के रासी फल के बारे में कीह दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चैनल दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मीन राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पोजिटेव रहने वाला है दोस्तों जीवन साती से आज आपको शहुग प्राप्त हो सकता है परन्तु उसके लिए संबंध मदूर बनाए रखना बहतर रहेगा व्यवसाय के दरश्टी से आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की संभावना बन रही है इसलिए यदि आप कार्रे व्यवसाय से जुड़े हैं तो उसे आज बहतर दिशा देने का प्रत्न करें आप जिस भी किसी कार्रे को कर रहे हैं उस कार्रे से संबंधित आज आपको अच्छी काम्यावी प्राप्त होने की संभावना बन रही है शाती साथ आपको नोकरी बदलने में भी काफी लाब मिल सकता है और आपके केरियर के लिए यह परिवर्तन काफी अच्छा सिद्ध होगा दूसरी और विद्ध्यारतियों को भी उच्छ सिक्षा प्राप्त करने के अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं जिससे उनकी लंबे समय से प्रतिक्षित उच्छ सिक्षा की कामना पूरी हो सकती हैं ज्यादोस्तो कार्य चेत्र से जुड़े लोगों को भी आने वाले समय में पदुन्नती के रास्ते खुलेंगे और आपको नेने विचार आएंगे जिन्हें अपना कर आप कार्य इस्थल पर भी अच्छा प्रदसन कर पाएंगे आप अचल संपत्ति प्राप्ति के लिए भी निवेस कर सकते हैं तो आपको लाब प्रद हो सकता है कामकाज से संबंदित किसी मित्र से भी संबंद अच्छे हो सकते हैं या दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा परिवारिक जीवन में उल्लास में वातावरन रहेगा सुब समाचार मिलने से तथा होने के कारण मन काफी प्रफुलित रहेगा मित्रों से सैयोग मिल सकता है यदि आप घर परिवार के साथ किसी कारे को करने का प्रतन करते हैं तो वह भी आज सफल हो सकता है जिससे आपका मन बहुत दिप्रसन रहेगा दोस्तो साती सात यदि आप नोकरी करते हैं तो भी साइड वैवसाय करने का आज आप प्रैतन कर सकते हैं या किसी के साथ मिलकर कार्रे वैवसाय को नई दिसा दे सकते हैं या आप किसी तरह का कोई निवेश करने का मन बना रहे हैं तो भी आप कर सकते हैं जिससे आप को क्यामया भी अच्छी प्राप्त हो सकती है दोस्तों बात कर लेती हैं आज आपके लिए क्या या नेगटीव हो सकता है दोस्तों कुछ लोगों का अपने परिवार से अलगाव हो सकता है इसके अतिरिक्त आप अपने करचित्र में व्यस्त होने के कारण तथा जीवन के अन्य पहलूँ पर अधिक समय देने के कारण अपने परिवार को अधिक समय नहीं दे पाएंगे जिसकी कमी आपके परीजनों को खलीगी साथि साथ यदि आप नौकरी करते हैं तो आपको अपने काम पर पूर्ण रूप से ध्यान देना होगा अन्य था आपके कारयले में आपको परिसानियों का सामना करना पड़ सकता है कारय सफलता के लिए आपको द्रण इक्षा सकती और मनोवल की आवश्कता होगी साथि साथ आप अपने वित्य प्रवंदन के प्रती काफी सचित रहेंगे फिर भी आपके खर्च और बचत के बीच उतार चड़ाव की इस्तिती बनी रह सकती है इसे बहतर बनाने के लिए आपको उत्तम वित्य प्रवंद पहले से ही तेयार करना चाहिए ताकि प्रती कू साथि साथ कारे चेत्र में भी काम के अधिकता रहेगी और कारे सपलता के लिए आज आपको कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी बरदोर के बावजूद कारों में अफेक्चित सपलता नहीं मिलने से मन वेथित रहेगा किरोद पर आज आप नियंतन एम मानी पर सेयम रखे अन्य दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तों आज आप कहीं गूमने फिरने के लिए ओफर कर सकते हैं तभी आपके प्रेम जीवन में विरत्दी होगी और प्यार के साथ साथ हर तरह के सैयोग की संभावना उत्पन हो सकती है एक दूस को स्पेसल फील करेंगे इससे आपके प्रेम जीवन में मधूरता और बढ़ेगी और एक दूसरे के प्रती आकरशन की भी व्रत्दी होगी जै दोस्तों प्रेम संबंदों को लेकर आज इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं परंतु आप अपने प्रेमी प फिसले में एक दूसरे को समझना और एक दूसरे को समझाना आवश्यक है यदि आप पहले से ही किसी को प्यार करते हैं तो आप उनको प्रिपोज कर सकते हैं आज का दिन आपके लिए लकी सावित होनेacon दोस्तों बात कर लेते हूं हैं आज आपका वेवेसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों आज ग्रहों की इस्तिती आपके अनुकूल रहने से आर्थिक लाब और नौकरी में तरक्की के योग बन रहे हैं कारो बार आज अच्छा चलेगा और कारों में आज आज आपको अच्छी सपलता मिलने से धनलाब के इस्तिती रहेगी विध्यार्तिय के लिए वे समय आज का काफी अच्छा रहेगा दोस्तों साथी साथ आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो आपके लिए भविस्ते में आगे चलकर काफी लाबदाएक साबित होगा या दोस्तों धनके लेंदेन के लिए भी आज का समय आपके लिए बहु लाब की भी काफी अच्छी स्थिती रहेगी नौकरी में भी तरक्की के योग आपके लिए बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला हैं दोस्तों आज आपको अपने स्वास्थ का भी विसेश सुलूप से ध्यान रखना होगा क्योंकि अत्यादिक सोचने और चिंताओं के कारण आपका स्वास्थ बिगड़ सकता है साथ साथ पेट से संबंदित समस्याएं अधिक परिशान आपको कर सकती हैं इसलिए आज आप नेगटिव विचारों से दूर रहें सोचने समझने में आप समय अपना व्यर्थ ना करें और साथ साथ अपने खान पान पर भी आज आप विशे सुलूप से ध्यान दें साथ साथ दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज पर अधीशे निर्वत्र होने के बाद बेल्व पत्र के 21 पत्ते तोड़ें जया दोस्तों आपको दिहान इस बात को यह रखना है कि वे जो आप 21 पत्ते तोड़ें वे बिल्कुल साबुत हो, अखंडित नहीं होने चाहिएं, कटे फटे कहीं से ना हो जया दोस्ते इसके बहुत जल्द प्राशन होकर आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशाने चल लगी हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपकी समस्त मुनों कामने भगवान भुलेनात के आशिरवास्य अवस्य ही पून होंगी जैंद दोस्तों आप इस उपाय को वस्य करें आपको वस्य ही लाब प्राप्त होगा दोस्तों भगवान भुलेनात का अशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै भुलेनात अवस्य लिखें और वीडियो को लैक करना ना भूलें धन्यवाद